नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो के अंदर बात होने वाली है Hindustan Unilever के बारे में और फरवरी में रॉकेट बन सकता है ये स्टॉक। तो वीडियो पूरा देखिएगा, गौर से सुनिएगा, समझिएगा क्यों मैं आपको बता रहा हूँ और क्या इस स्टॉक में आपको रिस्क दिख रहा है यहाँ पर शॉर्ट टर्म में और रिवार्ड कितना मिल सकता है, ये सारा कुछ इस वीडियो के अंदर कवर करने वाला हूँ। लेकिन इससे पहले छोटा सा रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, चैनल पर पहली बार जुड़े हैं, अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को अभी सब्सक्राइब कीजिए, नोटिफिकेशन आइकन को अभी हिट कीजिए और जुड़े रहिए नो अबाउट investment चैनल के साथ। इस चैनल के ऊपर आपको स्टॉक मार्केट रिलेटेड सारे अपडेट्स टाइम टू टाइम मिलते रहेंगे। तो बिना समय और टाइम वेस्ट किए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, नोटिफिकेशन आइकॉन को दबाकर हिट कीजिए। तो चलिए देख लेते हैं क्या कुछ है सारा कुछ Hindustan Unilever में फरवरी के महीने में क्या कुछ हो सकता है पूरी जानकारी के साथ। चार्ट के ऊपर आ चुका हूँ, एक दिन के चार्ट के ऊपर 15 फरवरी 2021 का ये चार्ट है, एक दिन का। एक दिन में स्टॉक अगर आप देखें गिरता हुआ आपको नजर आ रहा है, तेईस रुपये का गिरावट आपको स्टॉक के ऊपर दिख रहा है। स्टॉक का प्राइस अगर आप देखें दो हज़ार दो सौ सत्रह रुपया नब्बे पैसा। मैं आपको लिख के दे सकता हूँ ये स्टॉक आपको 2200 में फरवरी के महीने में पार होता हुआ दिखेगा, क्योंकि ये स्टॉक में अगर आप देखें बहुत ही लंबे अरसे से ये स्टॉक कंसोलिडेशन के मोड में चल रहा है। अभी अगर आप देखें मार्केट में इतना आ, लोगों को रिवार्ड मिल रहा है कि लोग यहाँ पर मतलब जहाँ पर हाथ दे रहे हैं वहीं पे पैसा बन रहा है, जहाँ पर स्टॉक को छू रहे हैं वही स्टॉक पैसा बना कर दे रहा है। और इस चक्कर में लोग क्या करते हैं सर, इस चक्कर चक्कर में लोग जो वेल्थ क्रिएटर है ना, ऐसे स्टॉक को भूल रहे हैं, छोड़ रहे हैं। लेकिन कहना चाहूँगा यही पाँच लाख इक्कीस हज़ार करोड़ का मार्केट कैप वाली कंपनी, डिविडेंड यील्ड की बात करें डेढ़ परसेंट से आसपास की डिविडेंड यील्ड, और पी देखकर आप यहाँ पर डर जाएंगे। देखिए सर, अच्छी चीज़ आपको कभी सस्ते में नहीं मिलेगी, ये आप लिख लीजिए। सोना और चांदी के बीच में अगर आप देखिए जो फ़र्क है सर वो सिर्फ कलर का है, कलर का। लेकिन प्राइस की बात करें सोना कहाँ का है और चांदी कहाँ का है, प्राइस देख लीजिए। तो Hindustan Unilever की बात करें, इसका पी आपको हमेशा ऊपर दिखेगा। एफएमसीजी काउंटर एक डिमांडेबल काउंटर है, ये आपको महंगे पे ही आपको लेना होगा। और Hindustan Unilever की पी की बात करें, सत्तर का पी स्टॉक के लिए कुछ भी नहीं है। मैं आपको ये लिख के दे रहा दे सकता हूँ कि देखिए सर, प्रॉफिट अर्निंग उसी स्टॉक का ज़्यादा होता है जो कमाता है, पी आपको कम दिखेगा कि इसका जो स्टॉक कमाता ही नहीं है। और यहाँ पर बात करें जो एक महीने के चार्ट के ऊपर देखिए तो स्टॉक यहाँ पर 2450 के आसपास हुआ करता था एक महीने के चार्ट के ऊपर, जनवरी के महीने में बात कर रहा हूँ, और स्टॉक गिर चुका है अगर आप देखें तो। यहाँ पर जो लोग शॉर्ट टर्म में तेजी से यहाँ पर पैसा कमाना चाहते हैं उनको कहना चाहूँगा वॉच कीजिए स्टॉक को, गिरावट में खरीदारी करने के बारे में सोचिए। और मैं आपको कहना यही चाहूँगा, ये स्टॉक ने बहुत से लोगों का यहाँ पर पैसा बनाकर दिया है स्टॉक मार्केट के अंदर, बहुत से लोगों को अमीर बनाकर दिखा दिया है। मैंने स्टॉक के ऊपर एक वीडियो बनाया था लेकिन लोगों ने देखा नहीं उस वीडियो को, वीडियो के ऊपर व्यू ज़्यादा नहीं आया। तो आपको कहना चाहूँगा जाइए एक बार प्लीज़ उस वीडियो को देखिए। मैं आपको इसलिए नहीं कह रहा हूँ कि सर व्यू आ जाएगा, मैं आपको इसलिए कह रहा हूँ सर कि इस वीडियो को, वीडियो में आपको समझने वाली बहुत सी चीज़ें यहाँ पर मिल जाएगी। तो मैं कहना यही चाहूँगा फरवरी से लेकर थर्टी फर्स्ट मार्च तक, ईयर एंड होने तक ये साल जो फाइनेंशियल ईयर है ये खत्म होने तक ये स्टॉक आपको 2500 पार जाता हुआ दिखेगा। ये मेरी पर्सनल ओपिनियन है, इसके ऊपर चलते आपको कोई भी डिसीजन नहीं लेना, इसको आप ट्रेडिंग कॉल ना समझे क्योंकि उससे आपका पैसा खो सकता है, बर्बाद हो सकता है। लेकिन एक प्लस पॉइंट क्या है सर, ये स्टॉक में अगर आप फंस भी गए, स्टॉक में अगर आप फंस भी गए तो आपको बार बार लगातार निकलने का मौका मिलेगा। अगर आप देखें छः महीने के चार्ट के ऊपर स्टॉक कुछ भी रिटर्न नहीं दे रहा है, सिर्फ और सिर्फ एक परसेंट के रिटर्न बनाकर दे रहा है। और अगर आप साल भर का चार्ट देख लेंगे तो सर यहाँ पर आप देख पाएंगे डेढ़ परसेंट का नेगेटिव रिटर्न स्टॉक आपको अभी भी बना कर दे रहा है। आप कहाँ आईटीसी ढूंढने जाएंगे, कहाँ एल ढूंढने जाएंगे, ये स्टॉक भी अगर आप देखिए बहुत ही बड़ा कंपनी है, बहुत ही बड़ा स्टॉक है और ये स्टॉक आपको अभी तक रिटर्न नहीं दे रहा है। क्वालिटी के ऊपर अगर आप यहाँ पर भरोसा रखते हैं तो Hul से अच्छी क्वालिटी के ऊपर देखें तो सर मुझको नहीं लगता यहाँ पर मार्केट में आपको ऐसी कंपनी अवेलेबल मिलेगी। तो सर कंपनी में अगर आपके पोर्टफोलियो है तो चिंता बिल्कुल भी मत कीजिए, स्टॉक आपको डेफिनेटली पैसा कमा कर देगा। पाँच साल का रिटर्न देखिए साहब, यहाँ पर पाँच साल में एक सौ अड़सठ परसेंट का रिटर्न कमा कर दे दिया है। अभी स्टॉक थोड़ा बहुत यहाँ पर सुस्ती दिखा रहा है, स्टॉक थोड़ा बहुत कंसोलिडेट कर रहा है, लेकिन यहाँ पर देखिए तो कोविड के आने से पहले देखिए तो सर कोविड के आने से पहले स्टॉक कहाँ पर था और कोविड के आने के बाद स्टॉक कहाँ पर था, वो अगर आप देखें तो सर आपको समझ में आ जाएगा। सत्रह सौ पचास तक ही स्टॉक गिरा था, उससे ज़्यादा नहीं गिरा था और पच्चीस सौ के आसपास तक स्टॉक पहुंच गया था। तो मैं कहना यही चाहता हूं दोस्तों, स्टॉक अगर आपके पोर्टफोलियो में है तो उसको बेचने की गलती हरगिज ना करें। अगर आप खरीदारी करना चाहते हैं बाय ऑन डिप्स की स्ट्रेटेजी अपनाइए और साल खत्म होने तक थर्टी फर्स्ट मार्च two thousand twenty one तक ये स्टॉक आपको पच्चीस सौ का भाव दिखा सकता है। वर्ड के ऊपर ध्यान दीजिएगा, दिखा सकता है, दिखाएगा ऐसा नहीं सर, दिखा सकता है, इतना दमखम है क्योंकि स्टॉक अगर आप देखिए बहुत ज़्यादा यहाँ पर करेक्ट हो चुका है साल भर के चार्ट के ऊपर। अगर आप देखें छह महीने के चार्ट के ऊपर बहुत ज़्यादा कंसोलिडेशन इसने कर लिया है। और अगर आप देखें वन मंथ के चार्ट के ऊपर देखने को मिलेगा चौबीस सौ नौ रुपया, बाईस जनवरी को इसका क्लोजिंग प्राइस था। तो सर देखिए स्टॉक में दमखम है, स्टॉक अभी रेस्ट मोड में है, इसको आपको खरीदारी करना चाहिए। डिलीवरेबल क्वांटिटी अगर आप देखें, मतलब डिलीवरेबल ये स्टॉक है, इसमें इसमें आपको डिलीवरी लेके रख देना है और छोड़ देना है लंबे अवधि के लिए। और एमएनसी कंपनी है सर दोस्तों, यहाँ पर चिंता करने की कोई बात नहीं है। अगर आप देखें तो यूनिलीवर जो कि इसकी पेरेंट कंपनी है, तो वो एक अगर देखें बहुत बड़ा एक जायंट कंपनी है एफएमसीजी सेगमेंट में। तो मैं आपको कहना यही चाहूंगा, स्टॉक अगर आपके पोर्टफोलियो में है तो चिंता ना करें, खरीदारी जो लोग करना चाहते हैं टूट कर खरीदारी कर सकते हैं, लेकिन अपना रिस्क और अपने फाइनेंशियल एडवाइजर की सलाह दोनों समझकर यहाँ पर आपको खरीदारी करना है, क्योंकि पैसा आपका खो जाएगा तो बर्बाद आप होंगे। तो ये आपको ध्यान में हमेशा रखना है। बाकी ऐसा सच मुझको कुछ भी दिखाई नजर नहीं आ रही है कि रिस्क का क्या कुछ चक्कर है, यहाँ पर मुझको रिटर्न अच्छा मिलेगा यही समझ में आ रहा है। और हो सकता है स्टॉक आपको दो तीन दिनों के अंदर अंदर ही अच्छा खासा यहाँ पर जंप दिखा सकता है, लेकिन देखने के लिए बहुत कुछ है, मार्केट हमेशा सरप्राइज करता रहता है। अभी देखें तो मार्केट यहाँ पर आपको एक दो बार गिरता हुआ भी दिखेगा, लेकिन सर ये लोगों का जो कहना है कि ये बुल रन है, लेकिन मैं बुल रन बेयर रन ये सारा कुछ मैं मैं विश्वास नहीं करता हूँ। मैं बस ये स्टोर स्ट्रेटजी अपनाता हूँ कि मार्केट में अगर आप ज़्यादा दिन रहेंगे तो ज़्यादा पैसा कमाएँगे। मार्केट में अगर आप जल्दी से आएँगे और जल्दी निकल जाएँगे तो सर पैसा ज़्यादा नहीं बनेगा। तो रहना अगर ज़्यादा दिन है तो पैसा बहुत ज़्यादा बन जाएगा। लेकिन अगर आप शॉर्ट टर्म के नज़रिए से लेना चाहते हैं तो मैं कहना चाहूँगा शॉर्ट टर्म के लिए आप इस स्टॉक को अवॉइड कीजिए तो ही अच्छा है, क्योंकि सर शॉर्ट टर्म में पैसा बन तो जाएगा, लेकिन सर शॉर्ट टर्म की स्ट्रेटेजी में आप कभी आपको फॉलो करने की सलाह नहीं देता हूँ। मैं आपको हमेशा यही कहता हूँ कि लंबे अवधि के लिए निवेश कीजिए, मोटा तगड़ा मोटा मुनाफा कमा कर जाइए और अपने फ्यूचर को यहाँ पर सिक्योर कीजिए, क्योंकि सर शॉर्ट टर्म में बहुत कुछ होगा सर, आपकी बीपी जो है वो हाई भी हो सकती है। तो सर ये सारा कुछ नहीं करना है, शॉर्ट टर्म में स्टॉक भाग सकता है ऐसा मुझको नजर आ रहा है, लेकिन शॉर्ट टर्म के लिए नहीं खरीदना है। शॉर्ट टर्म में गिरता है तो खरीद लीजिए। जो लोगों ने अभी तक नहीं खरीदा उनको कहना चाहूंगा सर हो सकता है आपको बाद में ये स्टॉक 2500 के नीचे ना मिले। तो सर मुझे नहीं पता कि वो वक्त कब आएगा कि स्टॉक 2500 के नीचे जाएगा ही नहीं, लेकिन आएगा ज़रूर। तो ये सारा कुछ आपको सोच अपना लेनी है। और बाकी वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर से बताएगा। और स्टॉक से रिलेटेड आप क्या कुछ और जानना चाहते हो उसके ऊपर कमेंट कीजिए, मैं उसके ऊपर सेपरेट वीडियो बनाकर आपको बताऊंगा कि Hul क्या है। बाकी जो लोग खरीदारी करके बैठे हुए हैं 2500 के ऊपर, उनको कहना चाहूँगा सर भाव बहुत जल्द आ जाएगा। जो लोग अभी तक नहीं खरीद खरीदारी किए हैं उनको मैं कहना चाहूँगा रिस्की काउंटर के मुकाबले अगर आप अगर इस स्टॉक में रिस्क लेंगे तो आपका पैसा ज़्यादा सेफ रहेगा बाकी अदर्स जो छोटे स्मॉल कैप कंपनी है उनके मुकाबले। तो ये आपको समझ लेना है। बाकी सर मैं कोई नहीं होता हूँ आपको बोलने वाला, तो ये सारा कुछ आपको समझ लेना है। मैं बस आपको यहाँ पर बता रहा हूँ कि स्टॉक में क्या कुछ हो सकता है, मेरी आ, मैं क्या सोच रहा हूँ, मेरी अनुमान क्या है, ये बस आपके साथ शेयर कर रहा था। बाकी वीडियो कैसा लगा कमेंट करके जरूर से बताएगा और एक लाइक जरूर से कीजिएगा वीडियो को और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। और सब्सक्राइब अभी तक नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर से कर दीजिए, नोटिफिकेशन आइकन को हिट करना बिल्कुल भी मत भूलिए। Thank you, जय हिंद।